हे एवरीवन, आज बनाएंगे बेंगलोर की बहुत ही ज़्यादा फेमस death by chocolate, जो कि बहुत ही अल्टीमेट होता है खाने में और बेंगलोर में ये डेजर्ट काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है। तो आज मैं उसी रेसिपी को रिक्रिएट कर रही हूँ। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ ले रही हूँ इको बेक। ये हंड्रेड परसेंट इको फ्रेंडली है, नॉन स्टिकी है और रीयूजेबल है। तो इसे मैं यहाँ पर पाँच इंच के केक टिन में यहाँ पर लाइन अप कर रही हूँ।
फिर केक अच्छा बने इसके लिए मेजरमेंट लेना बहुत ज़रूरी है।
अब लेंगे अगारो का फोर्टीन पीस का यूटेंसिल का सेट, जिससे मैं यहाँ ले रही हूँ वन बाय फोर कप पिसी हुई चीनी।
तो मैं आज यहाँ यूज कर रही हूँ।
साथ ही डाल देंगे इसमें वन बाय फोर कप दही। दही जो लेना है वो आपको फ्रेश दही लेना है, खट्टी दही का आप यहाँ पर इस्तेमाल ना करें। फिर डालेंगे one by eight cup non flavoured refined oil और सारी चीज़ों को अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। एकदम इसी तरह से स्मूथ हो जाना चाहिए। फिर एक छन्ना रखेंगे, उसमें डालेंगे आधा कप मैदा। साथ ही डाल देंगे इसमें डेढ़ table spoon cocoa powder, half teaspoon डालेंगे बेकिंग पाउडर और वन बाय फोर टी स्पून डालेंगे बेकिंग सोडा। सारी चीज़ों को एक बार अच्छे से छान लेंगे और हाफ टी स्पून डालेंगे वनीला एसेंस और वन टीस्पून कॉफ़ी। फिर डालेंगे वन बाय थर्ड कप दूध और सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जो केक का बैटर है वो बन करके बिल्कुल तैयार है। यहाँ पर इसे ट्रांसफ़र कर लेंगे हम यहाँ पर केक टिन में। तो इसे अच्छे से ट्रांसफ़र कर लें। तो आप चाहें तो इस केक को कढ़ाई या फिर कुकर में भी बेक कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ आज बेक कर रही हूँ अगारो इंपीरियल डिजिटल ओटीजी में, जिसमें कि प्रीसेट मेन्यू पहले से दी गई हैं। तो मैं यहाँ पर बता दूँ 162 डिग्री पर मैंने यहाँ पर 30 मिनट्स के लिए केक को डाला है। आप तकरीबन 30 से 35 मिनट आपको लग जाएंगे अगर आप कुकर या कढ़ाई में बेक करेंगे तो भी। तो केक यहाँ पर अच्छे से बेक होकर के तैयार हो गया है, अच्छे से ये फूला है। साइड में रख देंगे ठंडा होने के लिए। फिर लेंगे एक पैन, उसमें डालेंगे वन बाय थर्ड का पीनट। तो जो death by chocolate होता है उसमें पीनट का क्रंच बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। तो मैं यहाँ पर पीनट को रोस्ट कर रही हूँ। तो जब ये अच्छे से रोस्ट हो जाए तो हम इसके छिलके को हटा लेंगे और एक जिप लॉक बैग में इसे हम डाल देंगे। और बेलन की मदद से हमें इसे हल्का सा क्रश करना, बहुत ज़्यादा पाउडर नहीं रहता है ये और एकदम खड़ा खड़ा भी नहीं रहता है, हल्का टूटा फूटा ये रहता है। तो मैं यहाँ पर इसे हल्का सा क्रश कर रही हूँ, आप देख सकते हैं। आप चाहें तो इसे किसी चीज़ से कूट भी सकते हैं। तो देखिए ये अच्छे से क्रश हो गया है, बिल्कुल टूटा टूटा इसी तरह का हमें यहाँ पर पीनट को चाहिए। इसे रखेंगे अभी हम साइड में। अब बनाएंगे चॉकलेट सॉस। तो इसके लिए मैंने लिया यहाँ पर आधा कप डार्क चॉकलेट, उसमें डाल देंगे तीन से चार चम्मच हम क्रीम। तो मैं यहाँ पर व्हिप क्रीम डाल रही हूँ, आप चाहें तो फ्रेश क्रीम भी डाल सकते हैं। थर्टी सेकेंड के लिए माइक्रोवेव करेंगे। तो जो चॉकलेट है वो अच्छे से मेल्ट हो गया है, इसे हम मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर जो चॉकलेट सॉस है वो बन करके बिल्कुल तैयार है, एकदम स्मूथ है। इसी तरह की कंसिस्टेंसी हमें चाहिए यहाँ पर।
तो सारी चीज़ें यहाँ पर अभी तैयार हैं। अब जो केक है उसे हम डिमोल्ड कर लेंगे, इकोबेक हटा लेंगे। केक जो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट, लाइट, स्पॉन्जी बना है, आप देख सकते हैं यहाँ पर। तो इसे हम क्या करेंगे, छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लेंगे, जैसे मर्ज़ी आपकी यहाँ पर, वैसे आप इसे छोटे-छोटे पीसेस में काट लें। और हाँ, आप चाहें तो यहाँ पर केक की जगह ब्राउनी का भी यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरह से मैंने यहाँ पर छोटे-छोटे टुकड़ों में केक को अच्छे से काट लिया है, बिल्कुल इसी तरह से। तो अब मैं यहाँ पर बिल्कुल जैसे कि मार्केट में सर्व करते हैं उसी तरह से मैंने यहाँ पर एक प्लास्टिक कंटेनर लिया है, उसमें डाल देंगे दो स्कूप वनीला आइसक्रीम। तो ये होममेड वनीला आइसक्रीम है, इसकी रेसिपी चाहिए तो आप डिस्क्रिप्शन में ज़रूर चेक कीजिएगा। ऊपर से रखेंगे कुछ केक की पीसेस। तो मैंने यहाँ पर पाँच से छः केक के पीसेस यहाँ रखे हैं, छोटे-छोटे पीसेस थे तो मैंने यहाँ पर पाँच से छः रखे हैं। ऊपर से डालेंगे व्हिप क्रीम, तो इसके ऊपर व्हिप क्रीम रहता है इसी तरह से। फिर डालेंगे इसके ऊपर चेरीज़। तो जो चेरी होती है यहाँ पर फ्रेश चेरी का यूज़ किया जाता है, जो कैन चेरी होती है, लेकिन मेरे पास ये नॉर्मल वाली थी तो मैंने यही डाला है। फिर डालेंगे ऊपर से चॉकलेट सॉस जो हम लोगों ने प्रिपेयर किया था। उसके बाद ऊपर से डाल देंगे क्रश्ड पीनट। अब ये जो डेथ बाय चॉकलेट का टब है वो बन करके बिल्कुल तैयार है, एकदम हेवनली लगता है खाने में। एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और किन किन लोगों ने ये बैंगलोर में इसे खाया है या फिर कहीं और भी इसे खाया है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे ये भी बताइएगा। मिलते हैं इसी तरह के बहुत ही आसान और मज़ेदार रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।